नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट। मैं हूं अभिषेक मिश्रा। jharkhand की राजधानी Ranchi से बड़ी खबर सामने आ रही है। Ranchi के रिम्स के पेइंग वार्ड में Police ने छापेमारी की है और खबर बड़ी इसलिए है क्योंकि आप जानते हैं चारा घोटाला मामले में सजायाफ्ता राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव लंबे वक्त से Ranchi के रिम्स के पेइंग वार्ड में उनका इलाज चल रहा है। तो Police की छापेमारी हुई है, घंटों Police ने छापेमारी की है। जेल आईजी और Ranchi के सिटी एसपी के नेतृत्व में एक एक चीज को बारीकी से खंगाला गया है और इस छापेमारी के बारे में यह कहा जा रहा है कि चूंकि सप्ताह में सिर्फ तीन लोगों से मिलने की इजाजत है राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को, और लेकिन हाल के दिनों में खबरें आ रही थी कि 10 से 12 लोग राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मिल रहे थे, इसको लेकर ये छापेमारी हुई है। वहीं विपक्ष ने कहा है कि ये सिर्फ आईवास है, जो परसेप्शन क्रिएट हो रहा था कि महागठबंधन की सरकार बनते ही लालू यादव को छूट मिली है, उस परसेप्शन को खत्म करने की कोशिश है। विपक्ष जिस तरीके से हमलावर है उस हमले को कम करने की कोशिश है। ये छापेमारी सिर्फ दिखावा है। आप जानते हैं लालू प्रसाद इन दिनों एक्टिव मोड में नजर आ रहे हैं। कई तस्वीरें, कई खबरें सामने आई थी जिसमें लालू प्रसाद यादव कई लोगों से मिलते नजर आए थे और उनकी तस्वीर भी सामने आई थी, वो बरामदे में बैठे हुए नजर आए थे। इसको लेकर यह कहा जा रहा था कि महागठबंधन की सरकार बनी है तो लालू यादव को छूट मिली हुई है और महागठबंधन में किंग मेकर की भूमिका में रहे हैं लालू प्रसाद यादव। जिस तरीके से महागठबंधन को समेटे रखा, jharkhand में महागठबंधन को अप्रत्याशित सफलता मिली, उसका श्रेय महागठबंधन के सभी दलों ने लालू प्रसाद यादव को दिया और जब सरकार बनी तो लालू प्रसाद यादव को इसका श्रेय दिया गया है और सरकार बनने के बाद लालू यादव को छूट मिल गई है। तो इस परसेप्शन को खत्म करने की कोशिश बता रहा है विपक्ष इस छापेमारी को। लेकिन फिलहाल बड़ी खबर, बड़ी जानकारी Ranchi के रिम्स से कि लालू के वार्ड में छापेमारी हुई है। चारा घोटाला मामले में सजायाफ्ता राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का जिस पेइंग वार्ड में इलाज चल रहा है वहां पर छापेमारी की है जेल आईजी और सिटी एसपी के नेतृत्व में Police ने, और घंटों खंगाला है रिम्स के पेइंग वार्ड को। इस खबर में इतना ही। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे। प्यार, समर्थन और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।